Hello and welcome you all to Lers crack it Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। फ्री टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका वापस से पाँच बजे पाँच एम सी क्यू सीरीज़ में। इससे पहले कल आपसे एक सवाल पूछा गया था लास्ट में जाते जाते मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से, रॉयल इंडियन नेवी की जब रेटिंग्स हुई 1946 में, तो उसका जो सही जवाब है वो है वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना। तो ये उसका सही आंसर है। आज इकोनॉमिक्स के सवाल देखते हैं, इकोनॉमिक्स के सवाल को शुरुआत करते हैं गाइस। तो सभी लोग इसका आंसर जरूर दीजिएगा। जो आखिरी सवाल पूछूँगा उसका सवाल जरूर, उसका जो भी आप लोग वीडियोस देखते हैं उसका जवाब जरूर प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दीजिए। सवाल का जवाब देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि आपको आते हैं और आप उनको मन ही मन में करते हैं तो उसका आंसर लिख भी दीजिए। एक बार लिखी हुई चीज़ ज़्यादा लंबे समय तक ध्यान रहती है इस कंपेरिजन टू सिर्फ पढ़ी हुई चीज़ या ध्यान करी हुई चीज़। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल जो है वो ये कहता है कि इनमें से कौन सा बैंक छोटी इंडस्ट्रीज़ के लिए खोला गया था? कौन सा ऐसा बैंक है जो छोटी इंडस्ट्रीज़ के लिए खोला गया था जिससे कि उन छोटी इंडस्ट्रीज़ का डेवलपमेंट हो सके? आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है आई डी बी आई, दूसरा ऑप्शन है सिडबी यानी कि S I D B I, तीसरा ऑप्शन है आई एफ सी आई और चौथा ऑप्शन है नबार्ड यानी कि N A B A R D. तो उसका जो सही जवाब है वो है सिडबी यानी कि small industries development bank of India. तो ये जो बैंक खोला गया था ये खोला ही स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के लिए खोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आई डी बी आई को कब स्टैब्लिश किया गया था? बहुत ही अच्छा सवाल है कि आई डी बी आई को कब स्टैब्लिश किया गया था। आपके ऑप्शंस हैं जुलाई 1964 में, जुलाई 1966 में, फिर जुलाई 1962 में और जुलाई 1968 में। तो जुलाई का महीना तो फिक्स हो गया है, लेकिन कौन सा ईयर है, 64 है, 66 है, 62 है या 1968 है? तो कौन सा ऐसा ईयर है जुलाई का जिसमें आई डी बी आई को स्टैब्लिश किया गया था? तो आई डी बी आई को जो स्टैब्लिश किया गया था वो किया गया था जुलाई 1964 में। फर्स्ट ऑफ जुलाई 1964 को आई डी बी आई को स्टैब्लिश किया गया था। तीसरा सवाल आपके सामने आता है कि इन चारों बैंक्स में से, चार बैंकों के नाम होंगे, आपको बताना है कि इनमें से किस बैंक को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि किस बैंक को इंपीरियल बैंक कहा जाता था। आपके सामने जो ऑप्शंस हैं वो ये हैं, पहला ऑप्शन है आर बी आई, दूसरा है एस बी आई, तीसरा है यू बी आई, ये चौथा है पी एन बी। तो ये, अ, यानी कि reserve bank of India, state bank of India, union bank of India और पंजाब नेशनल बैंक। तो चारों बैंक में से कौन सा ऐसा बैंक है जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था? ये था एस बी आई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद फिर एक अगला क्वेश्चन आता है, जो फोर्थ क्वेश्चन आता है वो आपके सामने ये है कि जो इंटरेस्ट है हम किसी भी बैंक में जो सेविंग्स करते हैं उसमें जो हमें इंटरेस्ट मिलता है कि कितना इंटरेस्ट हमें मिलेगा, जो एक नेशनलाइज्ड बैंक है, राष्ट्रीयकृत एक बैंक है जिसको राष्ट्रीयकरण जिसका कर दिया गया था, तो जो राष्ट्रीयकृत बैंक है उसमें सेविंग्स पे कितना इंटरेस्ट मिलेगा ये कौन डिसाइड करता है। तो पहला ऑप्शन है कंसर्न बैंक, यानी जो वो बैंक है वो खुद डिसाइड कर लेगा। दूसरा ऑप्शन है फाइनेंस कमीशन करता है क्या, वित्त आयोग। तीसरा है इंडियन कोऑपरेटिव बैंक और चौथा है reserve bank of India RBI. तो कौन आ, किसी बैंक का इंटरेस्ट रेट कितना रहेगा सेविंग्स पे कौन डिसाइड करता है, वो बैंक खुद ही डिसाइड करता है। यानी कि पहला ऑप्शन जो है कंसर्न बैंक, तो वो खुद बैंक जो है अपना डिसाइड कर लेगा। नेक्स्ट और आखिरी सवाल आता है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देंगे। तो आपके सामने सवाल ये आता है कि जो चौदह भारतीय बैंक थे उनको नेशनलाइज कब किया गया था। बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी टाइम पूछा जाता है कि when were the fourteen Indian banks were nationalise. तो कब नेशनलाइज किया गया था, 1967 में, 1968 में, 1969 में या फिर 1971 में। तो इसका आंसर जरूर से आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and bye bye.